Dear students, I am Rupali Mem, Computer Trader Welcome to my YouTube channel, 11 Computer Classes अगर आपने मेरे चैनल को अभी तर सस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज सस्क्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए इससे आपको नई-नई वीडियो जो अपलोड होती है उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और अपने फ्रेंड के साथ या ग्लासमेट के साथ इसको शेर केजिए लाइक केजिए तो आईए students, आज की वीडियो ग्लास में हम बात करते हैं कि नोटपेड में हम अपनी एपलीकेशन का फॉर्मेट कैसे तयार करते हैं एपलीकेशन लिखते समय हमें कौन कौन से पाइंट का विसे ज्यान रगना है यह आज हम सीखेंगे अपनी वीडियो ग्लास में मैं आपको पहले बता दूँगे बाटपेड जो नोटपेड होता है आपका विंडो को पाट होता है इसकी रन कमांड आपकी नोटपेड होती है यहां पर मैंने टास्क वार में नोटपेड ऑपन किया है यहां से मैं इसको ओपन कर लिया है यहां पर जो एक अपलीकेशन टाइप हुई है इसका कोई फॉर्मेंट तयार नहीं है एक ऐसी application लिख रही है ठीक है अब इसमें हमें पूरी अपनी application को लिखकर तयार करना है ठीक है सबसे पहले हमें यहाँ पर click करने के बाद जब भी हम application लिखते हैं तो उपर heading डालते है application ठीक है students नहीं इसमें underline का use होता है इसमें अगर आपको center में लेके जा रहा है cursor को तो आप space का use करेंगे ठीक है space को आपने इस type से space देने के बाद हम यहाँ पर application को लिखेंगे application को heading डाल दिया ठीक है a-w-p-l-i-c-a-t-i-o-n ठीक है application हमने लिख लिया heading हो गोई ठीक है अब जब भी हम application लिखते हैं to to के बाद हम हमें सब कॉमा लगा दिया है इसके बाद हम लिखते है to the principal the principal को हमें space से थोड़ा side में लिखना है thीक है college का name है इसको भी हमें थोड़ा side से लिखना है college का name आप हमेंसा capital में ही एस डी डी आई के जस्ट नीचे हैं इसलाम नगर बदाईयों लिखा है ठीक है इसके जस्ट नीचे आते हैं आपका सर ठीक है सर के बाद हमने कॉमा लगाया है ठीक है कॉमा के बाद हम लिखते हैं most respectfully I beg to say that I have been suffering from fever since the last night यह जो लाइन है आपकी यह थोड़ा सा इसको आप साइड में रख दीजिए ठीक है यह स्टाइप से साइड में आ गई है अब जो सिंस वारी लाइन है आपकी इसको भी थोड़ा आप इस टाइप से इसके बाद है आपकी kindly grant me live for two days जो kindly grant वाली जो line होती है आपकी इसको भी आप इसको यहां से space की help से साइड में कर लीजिए ठीक है इसके बाद आता है आपका thank you ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है फिर आता है आपका your evidently your evidently भी अगर आपको आगे बढ़ाना है तो आप आगे बढ़ा सकते है ठ space comment name है name को हम इस type से side में रख लेंगे space की help से ठीक है date डाल लीए है आपको यहाप है date के लिए आप क्या करते है f5 होती है shortcut की इसकी तो आप f9 के साथ या window के साथ f5 को press करेंगी ठीक है date and time आगया ठीक है अब यह आपका इधर चलागा एक बार आप इस ठीक है control के साथ आप लाइगी ठीक है file का नाम डाल दीजी जैसे हमने यहाप डाल दिया application ठीक है app डाल दिया वेने खाली save कर लेजिए ठीक है यहाँ पर आपको टाइटल बार में show हो रहा है AWP notpad ठीक है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारी file जो है वो AWP के नाम से save है I hope students आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कीजिए और कमेंट बक्स में कमेंट करके बताइए और अपने फ्रेंड के साथ लाइक करना शेर करना ना भूले थेंक्यू स्ट्रेंट्स